Hello friends, welcome to my channel Tech Adda for success. Finally SSC JE 2019 का एग्ज़ाम समाप्त हो गया बिहार स्टेट के स्टूडेंट का छोड़ के। इस वीडियो में हम लोग SSC JE 2019 के मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल का expected cutoff देखेंगे कि कितना कटअप जा सकता है, और previous year cutoff भी देखेंगे 2016, 2017 और 2018 का टीयर वन का कटअप देखेंगे। बस सबसे पहले previous year cutoff देखते हैं। टीयर वन का 2016 में अनरिजर्व कैटेगरी का गया था 115 के आसपास। 2017 में टीयर वन का अनरिजर्व कैटेगरी का गया था 131। 2000 सॉरी यहाँ 2017, 2018 में अनरिजर्व कैटेगरी का टीयर वन का कटअप गया था एक सौ बावन पॉइंट थ्री के आसपास। देखिए कितना कटअप बढ़ा है 2016 से 17 में 16 नंबर, और यहाँ सीधे 21 नंबर के आसपास बढ़ गया है। इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का कंबाइंड कटअप बनता है, तो देखते हैं expected cutoff कितना बन सकता है। मैकेनिकल का चार शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, चार शिफ्ट में 27 को मॉर्निंग इवनिंग में, 28 को मॉर्निंग इवनिंग में। तो 27 के मॉर्निंग का क्वेश्चन लेवल इजी था, पेपर इजी था, और 27 की इवनिंग में 20 से 25 न्यूमेरिकल दिया हुआ था, इसके वजह से थोड़ा टॉप था। 28 को मॉर्निंग का पेपर इजी था और सेम 28 का इवनिंग का पेपर थोड़ा टफ था। और इलेक्ट्रिकल का शायद तीन शिफ्ट में पेपर हुआ था, 29 को मॉर्निंग इवनिंग में और 28 को एक शिफ्ट में पेपर हुआ था इलेक्ट्रिकल का। इस साल का पेपर previous year जो पिछले साल 2018 का पेपर था उससे इजी था, और हम कह सकते हैं कि जैसे कि previous year cutoff गया था एक सौ बावन पॉइंट थ्री, तो इस बार कटअप जा सकता है क्योंकि पेपर इजी था और सीट भी previous year से कम है इस बार, तो इस बार कट ऑफ ज़्यादा जाना चाहिए। तो इस बार कट ऑफ 158 से 165 के आसपास जाना चाहिए, क्योंकि पिछले साल से इस बार का पेपर इजी भी है और पिछले साल से इस साल सीट कम है। तो जनरल का कट ऑफ 158 से 165 के आसपास जाना चाहिए। ईडब्ल्यूएस का 152 से 155 जाना चाहिए और ओबीसी का कट ऑफ भी इसी के आसपास रहना चाहिए, 152 से 155। एसटी का कट ऑफ जाना चाहिए 140 से 145। थैंक्स फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।